वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल indian kanoon in hindi में। तो आज हम ये जानेंगे कि क्या कपल्स आपसी संबंध बना सकते हैं। दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग कर लीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो आज हम ये जानेंगे कि क्या कपल्स आपसी से संबंध बना सकते हैं। इसमें लड़के की उम्र 21 वर्ष और लड़की की उम्र 18 वर्ष होना आवश्यक है। कानून में लीगली राइट है कि भारत के कहीं भी कोने में जाकर कपल्स रह सकते हैं और अपने जीवन यापन को लीगली तरीके से कर सकते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 में right to life and personal liberty और आर्टिकल 19 में इनको छूट दी गई है कि वो भारत के कहीं भी किसी भी कोने में जाकर रह सकते हैं। दो कपल्स होटल में जाकर भी रह सकते हैं। उनके पास सिर्फ वहाँ पर आईडी प्रूफ होना चाहिए और दोनों ही मैच्योर होने चाहिए। 497 IPC को असंवैधानिक घोषित कर दिया है। अगर दोनों कपल्स की आपस में कंसेंट है और बाद में अगर लड़की रेप का मामला भी दर्ज करा दे तो कंसेंट की वजह से दूसरा व्यक्ति बरी हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल, दो कपल्स अगर होटल में रह रहे हैं और वो एडल्ट भी हैं, अगर पुलिस वहां पर आ जाती है तो पुलिस को कपल्स की आईडी प्रूफ देखने का अधिकार दिया गया है, अगर व्यक्ति इलीगली एक्ट नहीं कर रहे तो। अगर पुलिस फिर भी ज़बरदस्ती करे या फिर फैमिली मेम्बर से बात करवाने को कहे या व्यक्तियों के ऊपर हाथ उठा दे तो उन पुलिस ऑफिसर्स को ये कहना है कि लॉ में तो कहीं भी नहीं ऐसा लिखा कि कपल्स आपस में नहीं रह सकते। और फिर आपको वहाँ पर एसपी ऑफिस में जाकर उस पुलिस वाले की शिकायत और उसके खिलाफ कार्रवाई करवानी है और उस पुलिस ऑफिसर को कोर्ट तक लेकर आना है। अगर एसपी लीगल एक्शन नहीं लेता तो आप कोर्ट में भी उस पुलिस वाले के खिलाफ केस कर सकते हैं और उस पर कार्रवाई करवाई जा सकती है। तो आई होप दोस्तों आप ये समझ गए होंगे कि कपल्स आपसी संबंध बना सकते हैं या नहीं। ऐसे ही लॉ से रिलेटेड जानकारियाँ पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।